राम राम दोस्तों दोस्तों Roman Reigns और LA night के बीच में हमें कड़ा मुकाबला देखने को मिला, जहां Roman Reigns पहले एंट्री कर रहे थे और उनके साथ ऐसा हुआ जो आज तक नहीं हुआ। LA night ने उनकी एंट्री को ही इंटरप्ट कर दिया और ये Roman Reigns के लिए किसी अपमान से कम नहीं था, क्योंकि Roman Reigns face of W W E हैं। वहीं उसके बाद LA night Roman Reigns की चेयर पर जाके बैठ गए, जहां पॉल हेमन ने उनसे उठने के लिए कहा, लेकिन LA night ने कहा अब से वे ट्राइबल चीफ नहीं रहेंगे, वे होंगे नए हेड ऑफ the table. और उन्होंने Roman Reigns के साथ कॉन्ट्रैक्ट भी साइन किया, जहां क्राउन जूल में वे अनडिस्प्यूटेड यूनिवर्सल चैंपियनशिप के लिए Roman Reigns के साथ फाइट करेंगे। दोस्तों Roman Reigns ने LA night के ऊपर हमला किया, लेकिन LA night ने उन्हें अच्छे से धोया, जहां LA night ने उन्हें पकड़कर अपना फिनिशिंग मूव दे दिया और Roman Reigns को मुंह की खानी पड़ गई। दोस्तों ये Roman Reigns के लिए बहुत ही शर्मनाक बात थी कि उन्हें LA night से भी मार खानी पड़ गई, क्योंकि वे टॉप ऑफ the game है, लेकिन W W E LA night को हाइप देने में लगी हुई है। दोस्तों आपको क्या लगता है क्राउन जूल में हमें नया चैंपियन देखने को मिलेगा? मिलते हैं अगले एक और वीडियो में।